नमस्कार, NewsDrum LIVE में आप सबका स्वागत है। मैं हूं नीरज शर्मा। विधानसभा चुनाव के प्रचार चार राज्यों में तो खत्म हो गए, एक राज्य में अभी बचा हुआ है और वो है तेलंगाना। जब हम चुनाव में, चुनाव प्रचारों के दौरान राजनेताओं के भाषा पर ध्यान दें तो मेरे ख्याल से स्तर जो है भाषा का वो हमेशा नीचे गिरता जा रहा है। अभी जैसे कि मैंने तेलंगाना चुनाव का जिक्र इसलिए किया क्योंकि अभी इतना ज्यादा नीचे हो चुका है, इसके आगे और गिरने की संभावना है। ये आप समझ लीजिए, वैधानिक चेतावनी मान लीजिए। इसके बाद तो खैर अभी 2024 के भी चुनाव आएंगे, भाषा और नीचे जाएगी। कितना फर्क पड़ता है इस भाषा का सिवाय पॉलिटिकल माइलेज लेने के, और आ, किस हद तक ये सब हम इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं कि कल चुनाव आयोग ने राहुल गांधी को नोटिस भेजा है उनके दो तीन कमेंट्स पे। पहला कमेंट था पनौती के लिए और दूसरा कमेंट था जेब कतरों के लिए। जेब कतरों में उन्होंने पीएम अडानी और अमित शाह को जेब कतरा बताया था। पनौती आप सबको मालूम है किस कॉन्टेक्स्ट में कहा गया था। इन्हीं सब चीजों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारे दो सहयोगी और राजनीतिक विशेषज्ञ शेखर अय्यर जी और औरंगजेब नक्शबंदी। सबसे पहले हम चलेंगे शेखर अय्यर जी के पास। शेखर जी, आप हमारे दर्शकों को बताएं कि अब भी जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है और जो लैंग्वेज का डिस्कोर्स है उसको आप किस तरीके से देखते हैं? ये केवल एक चुनावी फन है या फिर इसमें कुछ सीरियसनेस दिखाई देती है आपको?
नहीं, देखिए, इस प्रकार के नेम कॉलिंग पहले भी हुआ है। मौत का सौदागर से लेकर मूर्खों का सरदार तक हमने देखा, कई चीजें देखी है। लेकिन बात आती है क्या है कि ये केवल फन की नहीं है, ये क्योंकि अंदर में बहुत गुस्सा है। जब आपके अंदर बहुत गुस्सा हो तभी इस तरह की बातें बाहर आती है। और अभी electioncommission ने उनको नोटिस भेजा है कि 25 नवंबर को उनको पेश होने के लिए कहा है, 6 बजे से पहले वो वहां पे पेश हो electioncommission में और अपना का सफाई दे। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, देखिए, electioncommission की कितनी सक्षम है इस पर कार्रवाई करने की, क्योंकि प्रॉब्लम वही बार बार आती है। जब भी हेट स्पीच को लेकर मामला आता है, कंप्लेंट्स आता है, तो बात आती है कि electioncommission model code of conduct में ही उनको बुलाते हैं और एक्सप्लेनेशन मांगते हैं। अगर और भी मामला सीरियस है तो वो डायरेक्ट कर सकते हैं कि आप केस रजिस्टर कीजिए under the People's Representation Act, Representation of People's Act, या आप आ, कोई क्रिमिनल सेक्शंस में रजिस्टर कीजिए अगर बात बहुत सीरियस है। और हो, हो सकता है कि भाई कुछ दिनों के लिए भाई आप ये मत जाइए, ऐसा भी केसेस है जहाँ कहा गया भाई 48 आवर्स आप कैंपेन मत कीजिए, 24 आवर्स मत कैंपेन कीजिए।
लेकिन बात क्या है कि राहुल गांधी जी के अंदर बहुत गुस्सा है प्रधानमंत्री के प्रति, बहुत कारण है। हमने देखा 2019 का चुनाव केवल प्रधानमंत्री चोर है, चौकीदार चोर है करके ही कैंपेन चला, फिर मामला सुप्रीम कोर्ट आया, फिर अपॉलोजी दिए नहीं दिए। बाद में कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के अंदर भी एक विचार आई, भाई हमने ज्यादा पीएम को डायरेक्टली टारगेट कर दिया, इससे हमें फायदा नहीं हुआ। उसके बाद एक स्ट्रेटेजी की बात की गई थी, भाई अब डायरेक्टली पीएम को टारगेट नहीं करेंगे। लेकिन फिर जाके आ, अभी फिर राहुल जी फिर आगे मामले, और इस बार प्रियंका गांधी भी काफी चुटकुले, देखिए जब तक आप चुटकुले लेते हैं, मजाक में लेते हैं, जैसे उन्होंने कहा भाई हमेशा पीएम दुखी रहते हैं, वो सब पॉलिटिकल एक उसकी अलग एक कॉमेडी होती है, उस कॉमेडी में चला जाता है। लेकिन जब आप नेम कॉलिंग करते हैं, देखिए आप जानते हैं मौत का सौदागर मोदी के लिए बहुत फायदा हुआ, और वैसे मणिशंकर अय्यर ने भी कंट्रीब्यूट किया था, भाई बहुत नीच कसम के आदमी है, फिर बाद में भी बीच में बोल दिया वो केवल चाय एआईसीसी में चाय बेचने के लिए लायक है। देखिए ये चीजें कैडर को बड़ा खुश कर सकता है, लेकिन नुकसान जरूर होता है। और कोई अगर प्रधानमंत्री है, because he is after all a sitting PM, मतलब आप भाई उसका बिना भी आप वही बात रख सकते हैं। लेकिन ये पनौती वाला मामला मुझे समझ नहीं आया। ये तो ज्योतिष ये में आता है, पनौती का जब साढ़े साती किसी का चलता है उस पीरियड को कहते हैं कि पनौती है, यानी बड़ा कष्ट दुखद समय है जिस समय में आपको बहुत ध्यान देना चाहिए। यही एस्ट्रोलॉजिकली यूज है, पनौती उसी से आता है। जब आपका साढ़े साती है तो ये सबसे बड़ा पनौती माना जाता है। अगर आपके अर्धाष्टमी शनि चल रहा है या अष्टमी शनि चल रहा है, अष्टम में है, तब उसको छोटी बातें। कुल मिला के astrological astrological meaning is you have to be very careful.
Sir sir simple simply saying panauti is bad luck, so इससे ज्यादा हम कुछ और नहीं कह सकते, लाइक आम बोलचाल की भाषा में।
नहीं, बट नहीं, आप बोलचाल के भाषा में, क्योंकि इससे पहले रनअप में क्या था भाई, मोदी जी उपस्थित थे इसलिए इंडिया हार गई,
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल वही मैं कह रहा हूँ, बैड लक।
तो मतलब is a harbinger of bad luck. मतलब यहाँ तो है कि भाई उनकी वजह से ही, क्योंकि भारत ने क्यों हारा ये सवाल भी था।
या या
फिर क्राउड, अच्छा इनका डिफेंस अभी तक यही होगा भाई भीड़ से आई हमने रिपीट किया, हमने स्वयं कुछ नहीं बोला। लेकिन बात आती है क्या इसको अवॉइड कर सकते हैं, क्या इससे कोई बड़ा ब्राउनी पॉइंट्स मिलता है या वीडियो का सुर्खी बनकर चल, मतलब मामला चल। और इससे भी ज्यादा गंभीर कई बातें की जाती है चुनाव में, जहाँ कम्युनल की बात होती है, कास्ट की फीलिंग्स की आ, ये करने की भी कई बातें आती है। लेकिन मैं तो दूसरी, मैं तो मेरा सोच और भी है, क्या इलेक्शन कमीशन कितना सक्षम है। देखिए टी एन शेषे के समय में क्योंकि वो सुपरिटेंडेंस पीरियड में इलेक्शन कमीशन का पूरा कंट्रोल है, वो कई ऑर्डर दे देते थे भाई इनको तीन दिन के या चुनाव को पोस्टपोन कर दो, ये कर दो, वो कर दो। इतनी अभी मुझे नहीं दिखाई नहीं देता कि इलेक्शन कमीशन के जो भी अभी इलेक्शन कमिश्नर हो या चीफ इलेक्शन कमिश्नर कर पाएंगे। और बीच में आपको याद होगा 2019 में एक नमो टीवी को लेकर मामला आया था जिसमें कांग्रेस चाहता था कि प्रधानमंत्री को ही नोटिस इश्यू किया जाए।
क्योंकि बार बात वही आएगी, क्या इलेक्शन कमीशन सब केस पे एक्शन लेती है या केवल सेलेक्ट केस में लेती है, ये कांग्रेस और इनकी डिफेंस होगी। लेकिन मुझे नहीं लगता कांग्रेस को ज्यादा इस तरह की शब्दावली को प्रयोग करके ना राहुल गांधी का कुछ स्तर बढ़ सकता है या ना प्राइम मिनिस्टर का कुछ घट सकता है, मतलब ये अगर ये सोच रहे हैं। लेकिन ये भी मानसिकता दिखाता है कि आप अंदर से भी फ्रस्ट्रेटेड है, क्योंकि only a frustrated leader can speak like this.
Sir
क्योंकि आप, आपका और इतने आर्ग्यूमेंट्स आप दे चुके हैं पॉलिटिकली, फिर लगता है भाई ये भी हम बोल दे,
जी आ, सर इससे पहले कि हम औरंगजेब के पास जाएं, मैं अपना इसमें ओपिनियन जरूर घुसेड़ना चाहूंगा। रही बात पनौती और बैड लक की, तो कुछ दिन पहले ही आपको भी मालूम होगा कि जब नसीब वाला बोल दिया गया था पीएम को, तो उन्होंने बोला था कि जब जनता को रहना ही है, जनता का भला जब नसीब से हो रहा है तो बदनसीबों के साथ जाने की क्या जरूरत है। सो नसीब, नसीबी बदनसीबी ये ऑलरेडी इस, इसी चुनाव में आ चुका है।
वही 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 इसीलिए मैंने कहा कि मतलब
उससे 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 एक डिग्री ऊपर है पनौती। पनौती बेसिकली एक क्रिकेट मैच के रेफरेंस में बोला गया था, अनावश्यक था। बट मेरा अपना मानना है कि जहां पे जेबकतरे के लिए चुनाव आयोग नोटिस भेज सकता था, क्योंकि ये एक आरोप है, आरोप सिमिलर टू 2019 इलेक्शन है जब कहा गया था कि चौकीदार चोर है, यहां पे नोटिस भेजना ठीक था। मेरे ख्याल से इलेक्शन कमीशन को पनौती को जाने देना चाहिए था एज अ जाइब समझ के।
देखिए अगर नोटिस भी ले लिया तो आगे क्या होने वाला है। देखिए, because election commission is constrained by lack of powers, क्योंकि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट देखिए कोई लॉ नहीं है, एक मॉरली बाइंडिंग एक चीज है, और इलेक्शन कमीशन का अथॉरिटी भी रादर मॉरल अथॉरिटी है।
जी
अब अवश्य सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट है कि उस कार्यकाल में आपका पूरा पावर्स है, लेकिन जो उस पावर को कैसे इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये मॉरल बात है। देखिए मॉरल अथॉरिटी क्या है, तब आप मॉरल चीजों को मानेंगे तभी उसकी अथॉरिटी की एक्सरसाइज हो सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल
मतलब जो भी अक्यूज्ड है वो भी अगर फील करे भाई ये एक प्रकार से मेरे पर मॉरल सवाल खड़ा कर रहा है कि मैं क्या कर रहा हूं, तभी जाके होगा। क्योंकि model code is still is a code, it is not a law, और code accepted by all parties कि हम एक दूसरे को इस तरह भाषा प्रयोग नहीं करेंगे, हेट स्पीच नहीं करेंगे।
जी जी औरंगजेब भाई के पास चलते हैं। औरंगजेब भाई, अभी बात हुई मोरालिटी की और एक्सेप्ट करने की बेसिकली पॉलिटिकल पार्टीज से कि अगर उनके ऊपर मोरालिटी का क्वेश्चन उठता है तो उनको एक बारी इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए, अपने अंदर झांकना चाहिए। मेरे ख्याल से वो जमाना रहा नहीं अब, और हमें इस चीज से, इस चीज को मतलब एक्सपेक्टेशन भी ऐसी बेकार है। यहाँ तो ये हालत है कि जब बोला जाता है कोर्ट से, या हम सब जानते हैं कि माफी मांगना और बुरा फील करना तो कुछ है ही नहीं, ऐसी कोई चीज ही नहीं है। आपके पास चलते हैं, कांग्रेस के अंदर में, कांग्रेस पार्टी में क्या इस वक्त हलचल है? एक तो सिंपल सा आरोप है कि इलेक्शन कमीशन निट पिकिंग करता है, पिक एंड चूज करता है नोटिस इशू करने में भी। सो जब ये मामला सामने आ जाता है कि निट पिकिंग करता है, उस समय फिर तो वो एक मोरल हाई ग्राउंड लेने के लिए या मोरली कोई क्वेश्चन उठाने के लिए भी uh, मेरे ख्याल से उसकी फिर बात भी कोई नहीं मानेंगे। कहने का मतलब मेरा सिर्फ इतना है।
कि नीरज, लेवल ऑफ डिस्कोर्स जो है ना, चाहे दोनों तरफ से, मैं अभी एक का बोलूँगा दूसरे का नहीं बोलूँगा, दोनों तरफ से लेवल ऑफ डिस्कोर्स इतना नीचे गया है कि कभी-कभी आपको घिन आती है कि सुनते हुए नेताओं को कि कैसी भाषा का प्रयोग किया जाता है।
जी जी।
और ये पहली बार नहीं हुआ है। राहुल गांधी ने पनौती बोला, जेबकतरा बोला, पीछे मौत का सौदागर, उससे पीछे जाएँगे तो प्राइम मिनिस्टर ने खुद 40 करोड़ की गर्लफ्रेंड बोले और बार डांसर बोले। तो ये जो है, ये हम दिन ब दिन जो है,
दस करोड़ का डिस्काउंट दे दिया आपने, पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड थी।
सॉरी हाँ, 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड। तो ये सब, और देखिए फिर पीछे ममता बनर्जी के साथ क्या किया। मैं तो एक चीज मानता हूँ कि हम जो है ना, हम भी इसमें रिस्पॉन्सिबल है। आप देखेंगे अगर आप चार लोग पैनल में है तो किसी ने कुछ बोला, दूसरा हंस देता है, है। एटलीस्ट हमें भी अपना एक डिसाइड करना कि ये मेरा कल को नेता बनने वाला है, या यह मेरा प्रधानमंत्री बनने वाला है, ये मेरा मंत्री बनने वाला है, एमएलए बनने वाला है, एमपी बनने वाला है, क्या ये उस लायक है कि इसका लेवल ऑफ डिस्कोर्स ही इतना नीचे आ गया है कि जो मोरालिटी की बात हम कर रहे हैं नीरज, जो आप कह रहे हो कि पा-, पार्टीज का क्या है, पॉलिटिकल पार्टीज, आप देखिए कि मणिशंकर अय्यर ने नीच बोला, उसके बाद उनको हटा दिया, फिर लाया वापस। इसी तरह कई बीजेपी में भी ऐसे कई उदाहरण है जिनको निकाला गया फिर वापस लाया। तो कहीं ना कहीं ये एक्सेप्टेड नॉर्म बन, बन रहा है कि आप जितना गाली दोगे, जितने आप ये करोगे, उतना हम आप ये आ, हमारे यहाँ उसका एक्सेप्टेंस आपको मिलेगा। ये, ये मतलब आपको आ, कई बार मैं सोचता हूँ कि अगर आप आ, कहीं बाहर देखेंगे तो ऐसी चीजें देखने को आता है कि क्या डिबेट होते हैं, क्या डिस्कोर्स होता है, उसके बाद आप तय करते हो कि क्या मुझे इसको चुनना चाहिए, इसको चुन, इसकी पॉलिसीज क्या है। ये यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ आप धर्म को लाइए, यहाँ आप ऐसी चीजें कर लीजिए। ये आ, मैं तो जब देख रहा था ये राहुल गांधी का, it didn't behove of a leader like you know who is who has been the Congress president ऐसे, but at the same time मैं दूसरी साइड कोई ऐसी कोई ये नहीं देखता हूँ कि नहीं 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 जी वहाँ तो प्रधानमंत्री क्या कहा उन्होंने ममता बनर्जी के लिए, which was not, which was uncalled for. जिस तरह से उन्होंने नेम कॉलिंग किया, उनको भी रेस्ट्रेन करना चाहिए ना। वो प्रधानमंत्री है, वो कोई ऐसा नहीं है, वो कोई बीजेपी के थर्ड रंग लीडर नहीं है, he is the prime minister.
तभी मैंने तभी मैंने शेखर जी से पहले सवाल में बोला था कि क्या ये लोग आपस में कुछ गेम खेल रहे हैं, कुछ मजाक मजाक में बातें कर रहे हैं, क्योंकि सीरियसली तो कोई लेता नहीं है।
बिल्कुल मैं भी ये मानता हूँ आपकी बात कि कोई ऐसा सीरियसली नहीं ले रहा है। और इलेक्शन कमीशन जैसे शेखर जी ने कहा, इट्स अ टूथलेस, इसके पास कुछ नहीं, आप बस नोटिस दे दो, वो आएँगे, उसके बाद ये चला जाएगा ऐसे। ये तो अब ऐसे ही रहा ना इलेक्शन कमीशन। और देखिए इलेक्शन कमीशन सिलेक्टिव रहा है, और ये आज से नहीं, लास्ट अमर अगर जैसे शेखर जी ने कहा टीएन सेशन थे या लिंगडो थे, उसके बाद इलेक्शन कमीशन का आप हाल देखिए, चाहे वो जो, जो भी रहे, वो जो जिसकी सरकार है उसकी तरफ आप जाते हो, उनका आप फेवर करते हो, आप अपने नोटिस में सिलेक्टिव हो, आप कम से कम किसी जगह कोई एग्जाम्पल तो सेट करो ताकि लोग कम से कम उनको ये रहे कि नहीं हमें दोबारा ये भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ऐसी गलत बातें नहीं करनी चाहिए, ऐसे नीच नीच स्तर पे नहीं गिरना चाहिए। ऐसा कुछ हम देखने रहे हैं नीरज, दिन ब दिन।
ये तो ये तो जैसे कहते हैं कि टीएन सेशन का नाम आज भी लोग लेते हैं, ठीक उसी तरीके से सबकी अपनी पॉलिटिकल लीनिंग भी होती है। अभी हम एस वाई कुरैशी को भी देखते हैं जो कि ऑलमोस्ट एक पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं। आ, पता नहीं अभी के इलेक्शन कमिश्नर का क्या होगा, लेकिन एक नाम बनाने के लिए आपको निष्पक्ष होना बहुत जरूरी है, ये तो हम मान चुके हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसके साथ ही यू नो अब दूसरे इसी से जुड़े दूसरे मुद्दे पे दौड़ते हैं, शेखर जी के पास चलते हैं। शेखर जी,
मैं बस एक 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 चीज इसमें, पॉलिटिकल पार्टीज को भी ये समझ, जैसे इन्होंने प्रियंका गांधी का या कोई, या अभी हमने देखा एक बीजेपी के नेता ने गुरुद्वारों को, मस्जिदों को जिस तरह फिर बाद में माफी फिर एक्सपेल किया, मैं कह रहा हूँ पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से भी अब ये एक इनको सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट करने की जरूरत है कि आगे जो जनरेशन आ रही है वो आपको देख रही है, वो देख रही है कि किन से।
जी जी जी
देखिए आज नई जनरेशन जो बहुत ही अवेयर है, आप देखेंगे आपके बच्चे, हमारे बच्चे बहुत ज्यादा अवेयर हैं, बहुत ज्यादा, और ओपिनियन फॉर्म करते हैं बहुत जल्दी। तो उनके लिए क्या आप उनको रोल मॉडल सेट कर रहे हो, बन रहे हो उनके लिए क्या आप कर रहे हो, ये पॉलिटिकल पार्टीज को भी एक सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल। शेखर जी, मुझे आपसे एक चीज पूछनी थी। हालांकि हम तो देख रहे हैं मीडिया में भी क्या चलता है, कभी-कभी बिल्कुल ही अननेसेसरी चीजों को लोग लेकर के बैठ करके डिस्कस कर रहे होते हैं। अ, हमने देखा कि कुछ लोग पनौती को बहुत अच्छी बात मान रहे हैं, कुछ लोग अलग-अलग परिभाषा दे रहे हैं। मैंने औरंगजेब भाई को एक सुबह वीडियो भेजा जिसमें एक बहुत ही बड़े, शायद दुनिया के सबसे बड़े पत्रकार बैठ करके उसको जस्टिफाई कर रहे थे कि how panauti is good also, but in any case उस पर हम कमेंट नहीं करेंगे, सब हमारी बिरादरी के लोग हैं। एक बहाना लिया जाता है, बहाना ये लिया जाता है कि इलेक्शन के हीट में कोई बात निकल जाती है, उसको बुरा नहीं मानना चाहिए। आ, मेरे ख्याल से आपके हिसाब से कितना ये लाजिमी है, कितना ये सही है कि इलेक्शन के हीट में कुछ बात निकल जाए, उसको दिल से नहीं लेना चाहिए। इलेक्शन का हीट कैसा हीट है और इसके पीछे छुप करके कितनी ज्यादा कड़वाहट और बढ़ती जा रही है, खास करके अगर हम बात करें तो दो बड़ी पार्टियों के, या चलिए और भी कई सारी पार्टियाँ हैं, छोटी पार्टियाँ भी कम नहीं है, मतलब जिसके पास कुछ नहीं है वो भी जाकर के पीएम को टारगेट करता है या बड़े लोगों को टारगेट करता है। इलेक्शन के बहाने कितना ज्यादा, और इसका कोई उपाय है कि नहीं है, या फिर इलेक्शन के बहाने ये सब चीजें भी निकल जाएँगी? उन दोनों लोगों को कुछ नहीं होता, वो आपस में कितना दुश्मन बनते हैं मुझे नहीं मालूम है, लेकिन जो कोर फॉलोअर्स है, जिन दो लोग, जो दो पार्टियों के, किसी भी पार्टी, दो पार्टी के बीच की बात कर रहा हूं, इसलिए ये कोर फॉलोअर्स को कितना इंपैक्ट कर रहा है बेसिकली?
ठीक है, कोर फॉलोअर समझते हैं कि भाई जो भी है ठीक है, मतलब जो अपने अपने लीडर्स की समर्थन में लगे रहते हैं। देखिए, मैं इसमें एक डिस्टिंक्ट करना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि राजनीति को हम बहुत सीरियस भी लें, यानी जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेंट्स है ठीक है, थोड़ा बहुत चुटकुले चलनी चाहिए। देखिए उसमें जिसमें आपके ओपोनेंट हंसे आपके साथ, मैं इसको बेंचमार्क यही रखता हूँ।
जी।
जैसे प्रियंका का सलमान खान का ये करना, मुझे लगता है कि that was that was a good ये भाई हमेशा दुखी रहते हैं, उन पर एक फिल्म बननी चाहिए।
बिल्कुल ठीक है।
देखिए मुझे तो लगता है पीएम भी देखकर हंस सकते हैं। देखिए कई बातें ऐसी भी कह जा सकते हैं जिसमें the sense of humour is not lost, वो पॉलिटिक्स में होनी चाहिए, पार्लियामेंट डिबेट में, ये डिबेट भी होनी,
जो शेखर भाई जो हम शेखर भाई जो हम बाकी कंट्रीज में देखते हैं है ना यूएस में वेस्ट में हाँ।
हाँ भाई थोड़ा थोड़ा तो चलता है, और जिस ऐसा चलता है जैसे जिसके बारे में वो कहते हैं वो भी हंसता है, क्योंकि उसको भी लगता है भाई एक तो ये तो मजाक अच्छी बात है।
यस
तो ये अगर इस इस इससे अब थोड़ा कहीं ना कहीं हट गए पिछले 20-25 साल में। मुझे लगता है पहले देखिए आप जैसे नेता थे, जब सोमनाथ चटर्जी लीडर होते थे या इंद्रजीत गुप्ता, मैं इन लोगों को नाम ले रहा हूँ, या उन्नी कृष्णन, पिल्लू मोदी, भाई पिल्लू मोदी इंदिरा गांधी का कभी मतलब क्या मतलब एकदम डेड ये थे अगेंस्ट थे इंदिरा गांधी के, लेकिन उनके जो भाषा के कमांड ऐसी बातें बोलते थे चीजों को, भाई वही चीज आप जो पनौती कहिए जो भी कहिए, ऐसी बातें रखते थे जिसमें कभी कभी इंदिरा गांधी को स्माइल आ जाता था पिल्लू मोदी को सुनकर, लेकिन अंदर से हो सकता है गुस्सा, भाई क्या बोल रहा है मुझे, लेकिन उस पे भी एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का एक मैं मानता हूँ एक एस्पेक्ट है, एक खूबसूरती भी हो सकती है। भाई भाई आप बेंजामिन डिजरेली के ले लीजिए, चर्चिल का ले लीजिए, रिपार्टरी जिस तरह होते थे कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में ये चलता है।
सही बात।
लेकिन बात ऐसी मतलब सवाल कहा आता है भाई बिलो द बेल्ट नहीं जानी चाहिए। उसका बड़ा कारण भी है नीरज जी, क्या हुआ है कि पिछले सालों में कई, मैं, मैं तो मानता हूं कि आप पहले जिस तरह इंदिरा गांधी को एक सेंटर पॉइंट लेकर पॉलिटिक्स चलता था, अब जाके मोदी को लेकर सेंटर पॉइंट चल रहा है। जहाँ सेंट्रल पॉइंट होता है कहीं ना कहीं विपक्ष को भी लगता है भाई, देखिए विपक्ष भी इंदिरा गांधी के खिलाफ जब थी, विपक्ष भी बहुत फ्रस्ट्रेटेड होती थी, क्योंकि इंदिरा गांधी को डिफीट करना आसान नहीं था। अस्सी में जब वापस भी आई, दो एक पीरियड जो था कि पहला नॉन नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट या गवर्नमेंट नॉट सपोर्टेड में कांग्रेस आया था सत्ता पे 77 में। उस बीच में क्या क्या हुआ? 77, 78, 79 मोरारजी देसाई को गिराए, चरण सिंह को बनाया, जिसमें कांग्रेस का भी बड़ा रोल था, फिर जाके इंदिरा गांधी वापस आ गई। तो ये ये पॉलिटिक्स में क्या हो गया है कि जो जिस तरह पॉलिटिक्स हो रही है, मतलब मैं तो देखता हूं कि टोटल इंटॉलरेंस है,
हम्म।
या एक परिवार को या एक नेता को, तो जैसे वो पॉलिटिक्स है वैसा हम देख रहे हैं।
सही बात।
ये ये मुझे, और दूसरी बात, जब आप जानते हैं कि आपके भाषण से किसी को कष्ट होगा, किसी समुदाय को कष्ट होगा, किसी जात को होगा, तब तो जो भी पॉलिटिक्स में आ गया उसको तो भाई जानबूझ के किसी को हर्ट करना, मतलब मैं जानता हूं ये बात कहूं आप हर्ट हो जाएंगे, मैं फिर भी मैं कहूं, वो मुझे नहीं लगता है कि भाई आप राजनेता को छोड़िए, एक साधारण इंसान भी नहीं करनी चाहिए।
सामान्य इंसान।
अच्छा, इसके बिना भी देखिए क्या होता है, जो कहा जाता है कि वकीलों के बारे में कहते हैं, जब जिसके पास आर्ग्यूमेंट्स है वो कोर्ट में आर्ग्यू करता है, जिसके पास नहीं है वो तो बेंच में धड़ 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 मारता है, क्योंकि उसके पास वो आर्ग्यूमेंट नहीं है। तो हमारी ये लॉयर्स में कहा जाता है, जिसके पास ज्यादा प्रिपेयर करके नहीं आया है, अगर माई लॉर्ड्स को इंप्रेस करना है तो यही करता है, सर ये हो गया, वो हो गया, वो हो गया।
जी।
अरे यार, कौन सी कानून में क्या क्या वायलेशन हुआ है, कौन सी कानून इफेक्ट हुआ है वो बताओ, कोर्ट करो इंस्टेंसेस प्रेसिडेंट्स, जैसे एक वकील तैयार करता है अपना केस। सो ऐसी है राजनीति में, जहां आपको लगता है भाई सारे पॉइंट्स बोल चुके हैं और कुछ नहीं तो इस पे आ जाओ। तो ये, और देखिए अब बिल्कुल क्या है, मैं मेरा डर यही है, देखिए आज इस तरह की भाषा चल रही है और 10 साल के बाद या 20 साल के बाद ये नेता नहीं रहेंगे, और भी नमूने आएंगे सामने, और वो क्या-क्या बोलेंगे, कैसे बोलेंगे।
हम्म।
देखिए कुछ कई हमने ईस्ट यूरोपियन पार्लियामेंट में हम देख रहे हैं कि कुबा-कुबी हो रहा है, मतलब एकदम फिजिकल फिस्टिकप्स हो रहा है। टेलीविजन डिबेट में भी खुद पड़ जाते हैं पैनलिस्ट एक ऊपर पर। कहीं हमारे यहाँ भी एक दो हुआ इंस्टेंसेस, लेकिन फॉरेन टेलीविजन चैनल्स में बड़े कॉमन होते हैं, खास करके या लैटिन अमेरिका में या ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज में हम कभी-कभी ये भी हो जाता है। तो कई रेस्ट्रेन होनी चाहिए। अब बातें आप रख सकते हैं, और देखिए हमेशा पॉलिटिशियंस भी सोचना चाहिए, जब आप बहुत कामली एक बात रखेंगे, क्रिटिकल बात रखेंगे, तब ज्यादा लोग सुनेंगे। अब क्या हो रहा है नीरज जी और औरंगजेब जी, भाई आपकी बात को मुझे सुनना नहीं है, मुझे पार्लियामेंट में आप देखिए, पार्लियामेंट मैं देखता हूं कि इलेक्शन रैली एक पार्लियामेंट की एक्सटेंशन हो जाती है।
हम्म।
जी।
पहले क्या होता था भाई, पार्लियामेंट के अलग प्रकार से डिबेट था, चुनाव के टाइम में एक प्रकार के था, तब ये बातें थी भाई चुनाव का टाइम है, हीट ऑफ द मोमेंट। अब क्या है, सारे मोमेंट हीट ही है। अब पार्लियामेंट के अंदर भी इसी तरह बातें होती है, बाहर भी उससे ज्यादा।
मैं नहीं, ये तो नीरज जी इसका बॉटम लाइन यही है भाई आप चुटकुले लो, एक दूसरे को ये करो, बट ये सारे अब्यूजेस हैं।
इसका रीजन तो इसका रीजन तो सर मैं देखता हूँ कि जी। जी।
ये अब्यूजेस को, abuses is not good politics.
औरंगजेब आपसे
और मोदी जी के लिए क्या है, अभी तक उनका एक एक्सपीरियंस रहा है, भाई जितने गालियां देते हैं वो किसी तरह उनके एडवांटेज में कन्वर्ट करने की कोशिश होती है, कहीं हो भी जाता है।
सही बात।
जी।
तो कांग्रेस के अंदर ये हो रही है भाई, प्राइम मिनिस्टर के पहला जैसा था उतना नहीं है, अभी पॉपुलैरिटी नहीं है, तो अगर जितने हम देंगे तो उसको भी हम पब्लिक की फ्रस्ट्रेशन को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, एक आर्ग्यूमेंट दिया जाता है।
बिल्कुल। औरंगजेब भाई, आपसे एक कंक्लूडिंग कमेंट लेना चाहूंगा। सब कुछ तो ठीक है, चल ही रहा है, छीटाकशी कह लीजिए, एक दूसरे पे मजाक कह लीजिए। एक सवाल आता है अनवेरीफाइड आरोपों का। एक तो अनवेरीफाइड कमेंट्स देते हैं लोग, ऊपर से कोई चीज ऐसी नहीं होती है उसको भी बोल देते हैं। और दूस-, इसका मतलब तो ये है कि जनता को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया जा रहा है, ऐसा लिया जा रहा है कि अरे सब तो यहाँ पे कुछ भी हैं, बेवकूफ लोग हैं, मान ही लेंगे। इसी से जुड़ा हुआ दूसरा सवाल है, इसको मीडिया कितना ऑगमेंट कर रहा है? ये सवाल मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं मीडिया को लेकर के कि इन सारे मामलों को ठंडा करने की बजाय या लेट गो हो करने की बजाय जो आग लगाने का काम है, ऑफ कोर्स उनका भी काम यही है, वो जब तक करेंगे नहीं तब तक उनके टीआरपी नहीं आएगी, बट अल्टीमेटली सब मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि सोसाइटी को कहीं और ही ले जाने की कोशिश हो रही है और कोई फैक्ट चेक नहीं करता है, कुछ भी नहीं करता। फॉर एग्जाम्पल, कल हम बात कर रहे थे संजीवनी, सॉरी चिरंजीवी योजना की, उन्होंने कहा जी 25 लाख का चिरंजीवी वो है, राहुल गांधी ने कहीं भाषण दिया, कहा कि जब राजस्थान में सरकार बनेगी तो इसको 50 लाख का कर दिया जाएगा। अब सरकार बनेगी तो 50 लाख कर दिया जाएगा, लेकिन जयराम रमेश का ट्वीट आता है हिंदी में लिखा हुआ कि पहले 25 लाख की थी, अभी 50 लाख की कर दी गई है। कोई सवाल पूछने वाला नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, वाहवाहियां मिल रही हैं कि वाह बहुत बड़ी चीज कर दी गई है का मतलब आप समझ गए कि सरकार भी बन गई, हमने कर भी लिया, डिसीजन भी ले लिया। ये सब चीजों से लेकर मैं पूछ रहा हूं कि जनता को कितना बेवकूफ समझ रही है लोग, और is the public being taken on right?
देखिए, जहाँ अभी आपने एक दिया कि एक हमारे सहयोगी ने पनौती का मतलब ही चेंज कर लिया, ठीक है ना, तो उनके हिसाब से पनौती अच्छा है।
जी
अगर ये अच्छा होता तो पिछले दो तीन दिन से हम देख रहे हैं, तो इसको जिस कॉन्टेक्स्ट में बोला जा रहा है कम से कम वो उसी कॉन्टेक्स्ट में बोलते कि किस तरह से बोला जा रहा है। तो देखिए कहीं ना कहीं वो मुझे फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं कि भाई मैंने बता दिया, मैं जी अब लास्ट वर्ड हूं इस बात पे, तो आप इस पे नाराज मत होइए, ये पनौती अच्छी बात है और आपको मानना पड़ेगा क्योंकि मैंने बोल दिया, मैंने आपको चाहा। अगर ऐसा होता तो कम से कम पिछले तीन दिनों से जो चल रहा है कि वह सारे लोग बेवकूफ हैं, तो ठीक है आपने आज ये डिक्लेयर कर दिया। ऐसी आपने बात की चिरंजीव, ऐसी आप जो कह रहे हैं कि मीडिया का बहुत बड़ा रोल रहा है आज पिछले कई सालों से। आप देखिए टीआरपी को लेके अल्टीमेटली एम है कि मुझे टीआरपी बढ़ानी है, देश का नुकसान हो जाए, देश का कुछ भी हो जाए, लोगों का नुकसान, सवाल ना पूछे जाए। देखिए अब आप देखिए, हम कहते हैं कि विपक्ष को आ, मीडिया सवाल नहीं पूछता है, लेकिन जहां पे सरकार में है वहां पे क्या उनसे पूछता है सवाल? आप पंजाब में उठाइए बात, क्या पंजाब में रूलिंग पार्टी से सवाल किए जाते हैं? क्या हिमाचल में किए जाते हैं, छत्तीसगढ़ में किए जाते हैं, क्या क्या तमिलनाडु में किए जाते हैं? तो ये ये basically at the end of the day revenue है, हमें वहां से एड बजट लाना है, टीआरपी हमें बढ़ानी है, टीआरपी के लिए हमें ये दिखाना है, यहाँ पे ये करना है, और साथ में हमें गुड ह्यूमर में भी रखना है। इनफैक्ट नीरज, मुझे अभी एक बड़े चैनल का एक बहुत बड़ा रिपोर्टर कह रहा था कि हमें कहा गया है जहां जिसकी रूलिंग पार्टी है उन पार्टी को छूना नहीं है। तो फिर तो मेरा ये तो मीडिया है हमारा। मतलब आज मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कभी कभी ये तो हमारे जैसे रोल मॉडल हमारे ये है शेखर जी जैसे हैं, अदरवाइज अगर आज हम किसी को ये भी बोलने के लायक नहीं है कि हम जर्नलिस्ट हैं, तो बोलना पड़ेगा कि हम जी आप कंसल्टेंट हैं, कुछ ये है ये है, वो बता रहे, क्योंकि the moment you say you are a journalist, वो दूसरा आपको हकारत की नजर से देखता है, क्योंकि हमने अपने आप को इतना गिरा दिया। ऐसा देखिए, ये जितना भी आजकल आपने अभी बोला रिलीजन हो, कोई फैक्ट चेकिंग है, ये कुछ नहीं है। पहले तो हम खुद ही फैक्ट चेक करते थे ना, जो हमें ट्रेनिंग मिलती थी वो था कि आप तभी ये लिखते थे।
जी।
मुझे याद है कि नाम किसी की स्पेलिंग गलत होती थी तो हमें we would have we were taken for a task कि आपने नाम गलत लिखा, इसको कैसे आपने ऐसे गलत लिखा, ये तो छोटी सी बात थी। लेकिन आज ऐसा कुछ नहीं, आप कुछ भी बोल के चले जाते हो, आप लोगों को सोच रहे हो बेवकूफ, और लोग भी बेवकूफ बने जा रहे हैं। ये तो बहुत वो बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है नीरज।
जी। खैर, मीडिया के बात पे जहाँ पे आ, मेरा आना है, आ, कहना यही होगा कि राज्य सरकारें हों या जैसे आपने कहा कि किसी भी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट, चाहे राज्य में हो चाहे सेंट्रल में हो, कोई बोलने को तैयार नहीं होता। मुझे लगता नहीं है कि बोलने का मतलब या आ, अगर हम विरोध का झंडा लेकर के चल पड़े सड़क पे।
नहीं, नहीं, सवाल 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 सवाल
जी जी मैं समझ गया, बट अभी हम देखते हैं जो जर्नलिज्म का डिस्कोर्स है वो कैसा है, ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट बन गए सारे के साथ।
बिल्कुल।
मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि सिवाय एक या दो या चार लोगों को छोड़ करके सबके सब पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। रही बात सवाल उठाने का, तो जेन्युइन सवाल उठाने में मुझे नहीं लगता कि किसी को परहेज होना चाहिए। लोग कर रहे हैं अपनी अपनी इच्छा से सब। वो कहते हैं कि हमने कहा कि आकर के झुको तो वो लेट ही गए पूरा।
बिल्कुल।
सो सीन यही है। रही बात अभी ताजा एग्जाम्पल ये है कि उत्तराखंड में एक टनल में इकतालीस मजदूर फंसे हुए हैं। मुझे नहीं लगता कि पिछले तेरह दिन में, आज तेरहवां दिन है, तेरह दिन में किसी ने ये सवाल उठाया कि सेफ्टी नॉर्म्स कहाँ गए, उनको कैसे ताक पे रख दिया गया। दूसरा ये कि जो सवाल मीडिया को उठाना चाहिए था और उठा सकते थे, वाजिब मौका है, और बिना क्रिटिसाइज किए सवाल उठा सकते थे, फैक्ट्स के साथ सवाल उठा सकते थे। मैंने आ, हम लोगों ने एक स्टोरी की थी NewsDrum ने तीन दिन पहले, दो दिन पहले, कि केवल एक जम्मू कश्मीर में चिनाब के ऊपर जो टनल बन रहा था, केवल उसी में बहुत ज्यादा ख्याल रखा गया था कि किसी तरीके का हादसा ना हो। उसके अलावा पिछले कई सालों, मैं एक साल दो साल की बात नहीं कर रहा हूँ, नौ साल की भी बात नहीं कर रहा हूँ, पिछहत्तर साल की बात कर रहा हूँ। भोपाल गैस त्रासदी पे अभी इतना बढ़िया सीरीज बना, वो सीरीज में भी यही दिखाया गया कि जो कुछ भी होता है, हादसे तो हादसे होते हैं, वो कहीं भी हो सकते हैं, किसी के साथ भी हो सकते हैं, लेकिन कुछ हादसे ऐसे होते हैं जो कि मैन मेड होते हैं, वो मैन मेड होते हैं लापरवाही की वजह से। जहां लापरवाही होती है वहां पे मीडिया को सवाल उठाना चाहिए। आपको जरूर, आगे फिर से कहता हूं, जरूरी नहीं है कि आप झंडा उठाइए और अपोजिशन पार्टी की तरह रूलिंग गवर्नमेंट के अगेंस्ट वो करना चालू कर दीजिए। वो मेरे ख्याल से वो चीज अपोजिशन पे छोड़ देना चाहिए, अपोजिशन के लिए सरकारों को छोड़ देना चाहिए। आपको अपना जो काम है आप वो करते रहे, फिर मुझे नहीं लगता कि किसी को तकलीफ होगी। आ, सही कह रहा हूं सर शेखर जी?
नहीं, बिल्कुल आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। बार बार पार्लियामेंट में भी एक बड़ी कोट यूज होती है, जो कोट मुझे अभी याद आ रहा है।
जी।
ये कोट मैंने मनमोहन सिंह से लेकर सुषमा स्वराज तक भी सुना है। अभी भी पार्लियामेंट में कई लोग कहते हैं कि भाई मैं एग्जैक्ट उर्दू का रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इफेक्ट यही है, इधर उधर की बात मत करो, पूछो कारवान किसने लूटा।
जी।
लेकिन लेकिन मैं एग्जैक्ट उर्दू का एग्जैक्ट कोट नहीं है, लेकिन it is on these lines, भाई इधर उधर की बात मत करो। लेकिन हम क्या देख रहे हैं, कारवान लूटे जा रहे हैं और इधर उधर की बात ही होती रहती है, मीडिया में भी, मीडिया का बाहर में भी, भाषणों में भी, और पब्लिक इंटरेस्ट के नाम पर सब कुछ हो रहा है। क्योंकि जब मीडिया भी करती है, कहते नहीं पब्लिक का इंटरेस्ट है, पब्लिक वांट्स टू नो। तो ऐसे ही एक साइकिल जिस चक्रवायु में हम सब फंसे और जिसमें जेन्युइन नेशनल इंटरेस्ट अफेक्ट होता है, और मीडिया में इतना कमर्शियलाइजेशन आ गया नीरज जी, उससे वो निकल नहीं पा रहे।
जी।
The range of activity, extent of activity, nature of activity इतना कमर्शियल हो गया है। अब वो प्रोफेशन ऑफ जर्नलिज्म ज्यादा कॉमर्स ऑफ जर्नलिज्म में चला गया है। जब आप कॉमर्स, क्योंकि कॉमर्स और प्रोफेशन दोनों बैलेंस होके चलना चाहिए, हम ये नहीं कह सकते भाई बिल्कुल कॉमर्स नहीं होगा, लेकिन ये बैलेंस रखने वाले आज नहीं है, बैलेंस रखने वाले नहीं है। भाई ठीक है, सरकारें आएंगे जाएंगे, सरकारें बनेंगे बिगड़ेंगे। अटल जी भी कहते थे भाई ये तो चलता रहेगा, कोई कोई चुनाव जीतेगा, कोई हारेगा, कोई दो, दो टर्म करेगा तो तीन टर्म करेगा, कोई आ, हमेशा अपोजिशन विपक्ष में रहेगा। तो ये एक sense of balance and proportion राजनेता को भी होना चाहिए, पार्टीज भी होना चाहिए, मीडिया में जो कवर करते हैं और मीडिया के मालिकों को भी होना चाहिए, तभी जाके आपको एक सेंस ऑफ बैलेंस मिलेगा।
बिल्कुल।
क्योंकि जिस चीज पर मीडिया फोकस करती है automatically it gets exaggerated to a bigger point. कोई भी तकलीफ हो, कोई भी समस्या, कोई भी मसला हो, तो इसीलिए ये बैलेंस की वजह से क्या हो रहा है, आपने सही कहा, देखिए पनौती पर काफी हो गया, डिबेट हो गया, कोई सपोर्ट में है, कोई विरोध में है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी।
और उस उस पनौती गाली में और सौ गालियां हो चुकी है, इधर से उधर, उधर से इधर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, और शेखर जी, जब देश में और भी बहुत सारे इश्यूज हैं, बहुत सारे ये पनौती का अब इस पे डिबेट करना मेरे को समझ नहीं आता, मतलब हो गया वो हो।
नहीं औरंगजेब ये इजी है। नहीं दूसरा क्या, इतना लेजी भी हो गया ना मीडिया में, इसके लिए क्या रिसर्च करना है, इसके लिए क्या फैक्ट्स लाना है।
हाँ, वही तो मुझे वही मुझे समझ नहीं आ रहा है बिल्कुल।
सर एक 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 चीज मैंने देखी है कि आप जितने सारे छोटे छोटे इश्यूज को लेकर के जब तूल बना, आपको क्यों लगता है पहले एक जमाना होता था जब अगर कोई छोटभैया नेता कुछ बोल देते थे तो मीडिया उसको कवर भी नहीं करता था, सोचता है तेरी औकात क्या है। आज की डेट में कोई भी आता है, कुछ भी बोलता है, मीडिया उसको पिक करती है और लोग बोलते भी इसीलिए क्योंकि मीडिया पिक कर लेगी। तो ये एक पॉपुलैरिटी पाने का उनकी चाहत हो गई, इनको देना है, व्यूवर्स को बने रहना है। सो सही आपने बोला कि सब गोल गोल घूम रहे हैं, एक चक्रव्यूह में फंसे हुए हैं। बहरहाल मैं उम्मीद करता हूं कि पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टीज और मीडिया कंपनी से तो कोई उम्मीद करना बेकार है, सब अपने अपने इंटरेस्ट में फंसे हुए हैं। शायद जनता कुछ समझे और जनता इनके चक्करों में पड़ना बंद हो जाए और उनकी बातों पे, उनके व्हाट्सएप मैसेजेस पे, इनके बायस्ड कवरेजेस पे या पॉलिटिकल पार्टीज के यूं कह लीजिए कि कुछ भी मुंह में आए और बोल दिया, इन सारी आदतों को जनता समझे और अपने विवेक से, अपने हिसाब से वोट करे और अपने हिसाब से सरकार चुने जो उनके फायदे के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।